मैं खड़ा हो जो मैं से बैटर करनाएं को बन बाएब करते रहो अच्छा करते रहो आपको एलकलाइन और हैसेडिक क्या चीज होती पहले यहीं बनाँगो और हमारे आसपास में जो महाल है अच्छा को इस तरीके का हो चुका है और यह अभी आप जिब लाइब आप देखें तो इससे आपको अंधाता भी लगेगा एक बोटल में यह हमारा एलकलाइन आउनाइस्ट वाटर है इसका थोड़ी मांतरा में इसमें आपके सामने इस ग्लास में डाल रहाँ यह हमारा मार्केट में अबलेबिल एक प्रांट बेस प्रांट से को दुश्मने नहीं कुछ भी अगर आप लेंगे इस तरीके का बोटल बस पानी सब यही काम करेंगे जो आपको इसमें दिखेगा और यह बीद मिलने वाला एक प्रांट है तरगे कि कोई भी यह हमारा एल्कोहल और जो आज की तारिक में यह भी टैमो से भी आपको नजर आएगा बच्चों के लिए मोस्ट डेंजरस टिंग ना केबल स्प्राइट वल्कि कोई भी प्रांट जो मार्केट में अबलेबिल सारे के सारे बच्चों के लिए हानिकारा कि उसकी हानिकारे को भी आप देखेंगे तो मैं इसकी थोड़ा सा पार्ट इस जार में डाल रहा हूँ और आम तो पर किसी भी चीच की असिड़िटी और अल्किलटी को चेक करने के लिए यह एक पी एच जेस्टर के नाम से कहले जिए है यह यूनिवर्सल इंडिकेटर कहला का है तो यह आप रहीं से भी करते हैं जी कुछ बूदे में डालूंगा कुछ बूदे में डालूंग कि यह चार्ट आप देख रहे हैं इसमें 0 से लेकर 14 तक की डिजिट्स है तो 0 से लेकर 6.9 तक अगर कोई चीज आती है तो वह एसिडिक कहला है और किस तरीके से हम जान भूझकर अपने इस अलकलाइन बॉडी को एसिडिक कर रहे हैं और कहा जाता है कि अगर आपकी बॉड आपके यह चारी होती ही नहीं सकती चाहें वो कैंसर ही क्यों ना हो और हम अपने बच्चों के साथ में कितना खिलवाल कर रहे हैं जाने और अन जाने वह अभी आप खास तोर पर देखेंगे तो मैं क्या दिखाना है और 7 हिट्रल हो गया और इसकी रेंज अले लाग लाग 10 है और 7 से 8, 9, 10, 11 की तब अलकलाइन के शड़ी में आप आखा है sûसकी शजीशन को मैंने च्छोटी बाटल में कर रखा है यह मैंने डाला alkaline ionized water में जिसकी कुछ बुन्दे मैंने डाली आपके यह आरो में यह कुछ बुन्दे मैंने डाली alcohol में और कुछ बुन्दे मैंने डाल दी आपके cold ring और आप देखिए इनमें कौन कौन से color आएंगे यह हमारा alkaline blue की दरफ हो गया दस pH की आसपास का है वहीं पर अगर हम देख रहे हैं यह हमारा आरो वाटर और यह हमारी फ्रोटर आपके आरो वाटर जो है वो छे और फ्राच के आसपास रहता है यह भी हमारा फ्राच और छे के आसपास रहते हैं यह लेकिन नकर हम cold ring को देखें को कहा पर है एक या दू के आसपास और सबसे मज़ेतर मत अगर आप देखें कि हम इस पानी के माध्यम से बहुत सरी चीज़ों को एलकलाइट कर सकते हैं लेकिन जहां जो जो लोग कोल्डरिंग पी रहे हैं खाने के शोकीने पीने के शोकीने बच्चों को बिला रहे हैं उनका क्या हाल होगा तो अभी आप देखेंगे कि मैंने इसी एलकलाइट पानी को अगर आरों में डाला तो क्या हो गया यह भी एलकलाइट में कनवर्ट हो गया जो यह हमारा alcohol है यह भी acid form में होता है इसमें मैंने इस पानी को डाला यह भी इसमें alkaline में convert हो गया लेकिन अगर मैं इसमें alkaline पानी डाल रहा हूँ तो यह इसी भी तरीके से convert नहीं हो रहा है और क्या कोई भी बच्चा इतनी सी कोल्डरिंग पीता है वो 200 ml, 300 ml, 400 ml, 500 ml कोल्डरिंग पीते हैं तो ऐसी पांच लीटर भी अगर पी जाएंगे तो उनकी गॉडी पे alkaline में नहीं हो सकती किसी भी condition में तो आप सोचें उन बच्चों को बिमार होना है कि नहीं होना है और जिस दिन से मैंने ये टेमों देखा और मैंने आज पास के लोग जो भी इस चीज़ को देख रहे हैं और इन फूचर की जो लोग देखेंगे मेरी उन से हाथ जोट के रिक्वर्स है कम से कम कोल्डरिंग का अपने हाथों से अपने बच्चों को कोल्डरिंग रूपी जहर ना पिलाए कि इतने ही मैं कहना चाहूं का दन्यवाद